हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, आदाब, सत श्री अकाल। आज हम देखेंगे हमारी CTET notes class six polity इकाई थ्री, it means unit three का हमारा चैप्टर फाइव, सिक्स और सेवन। सॉरी कल नहीं हो पाया क्योंकि कल कुछ और अपलोड करना था, बट डोंट वरी, अभी तो टाइम है हमारे पास में, तो आप लोग अच्छे से देखिए, अच्छे से सुनिए और अच्छे से अपने नोट्स रेडी करिए। और एक बार फिर मैं कहना चाहूँगी कि वीडियोस देखिए सर के, सनी सर के, टीचर टू फोर सेवन जो भी उनका नाम है चैनल का, सर के जो क्वेश्चन हैं उनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और ये जो नोट्स है इसको जब आप देखेंगे, करेंगे, समझेंगे तो आप क्वेश्चन के आंसर ईजिली दे पाएंगे। बट अभी तक जिस जो जो ये वीडियोस देख रहे हैं इन्होंने मुझे लाइक नहीं किया है, कोई बात नहीं, आप देख रहे हैं यही बहुत बड़ी बात है, लेकिन एटलीस्ट ये तो पता चले कि आप कहाँ से देख रहे हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, बातें होती रहेगी बाद में, पहले पढ़ाई, ओके। चलिए, हमारा अध्याय पाँच यानी कि लेसन फाइव है हमारा पंचायती राज। पंचायत की, पंचायती राज की जो सबसे पहले शुरुआत हुई थी वो राजस्थान के नागौर डिस्ट्रिक्ट से हुई थी। और अब पंचायती राज जो है अब तो सब जगह है, सभी गांव में है। तो देखते हैं कि इसका जो एडमिनिस्ट्रेशन है, इसका जो प्रशासन है वो किस तरह से होता है। और वैसे जो लोग गांव के हैं वो तो डेफिनेटली जानते ही होंगे, तो उनके लिए तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, वो तो इस चैप्टर को तो बहुत ईजिली समझ पाएंगे और बहुत ईजिली इसके आंसर कर पाएंगे, क्योंकि चीज़ जो चीज़ें प्रैक्टिकल में होती हैं वी कैन डू बेटर, है ना। तो चलिए स्टार्ट करें। चलिए, एक ग्राम पंचायत कई वार्डों यानी छोटे क्षेत्रों में बटी होती है। प्रत्येक वार्ड का अपना एक प्रत्येक वार्ड अपना एक प्रतिनिधि चुनता है जो वार्ड पंच के नाम से जाना जाता है, ठीक है। वार्ड पंच का प्रतिनिधि किस नाम से जाना जाता है? वार्ड पंच का प्रतिनिधि वार्ड पंच के नाम से जाना जाता है। इसके साथ पंचायत क्षेत्र के लोग मिलकर सरपंच का चुनाव करते हैं, यानी कि वार्ड पंच के लोग मिलकर किसका चुनाव करेंगे? सरपंच का चुनाव करेंगे, जो पंचायत का मुखिया होता है। पंचायत का मुखिया कौन होता है? पंचायत का मुखिया सरपंच होता है। सरपंच का चुनाव कैसे होता है? सरपंच का चुनाव वार्ड पंच के द्वारा होता है, ठीक है। अब वार्ड पंच और सरपंच मिलकर ग्राम पंचायत का गठन पाँच साल के लिए करते हैं। अब ये दोनों ग्राम पंचायत का गठन कितने साल के लिए करेंगे? पाँच साल के लिए। ग्राम पंचायत का एक सचिव होता है। ये सचिव तो सबको याद होगा जिसने वो फिल्म देखी होगी, क्या नाम था उसका, पंचायत हाँ पंचायत में सचिव जी तो ये तो सबको अच्छे से पता होगा। जो ग्राम सज, जो ग्राम सभा का भी सचिव होता है, ठीक है, ग्राम पंचायत का एक सचिव होता है, वो ग्राम सभा का भी सचिव होता है। सचिव का चुनाव नहीं होता, ठीक है, उसकी सरकार द्वारा नियुक्ति होती है। किसके द्वारा? सरकार द्वारा, क्योंकि सरकार उसको चूज़ करती है, वो जिस गाँव में भेजेगी वहाँ पे सचिव जी जाएँगे और अपना काम करेंगे। सचिव का काम है ग्राम सभा एवं ग्राम पंचायत की बैठक बुलाना और जो भी चर्चा एवं निर्णय हो उसका रिकॉर्ड रखना और वो रिकॉर्ड गवर्नमेंट को प्रोवाइड करवाना। ठीक? ग्राम सभा एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी व्यक्तियों की सभा होती है। ग्राम सभा क्या होती है? ग्राम सभा एक पंचायत के क्षेत्र में रहने वाले सभी व्यक्तियों की सभा होती है। कभी कभी क्वेश्चन है मैचिट भी आ सकता है और कभी कभी पूछ भी सकता है कभी कभी ऑप्शन देके आप, आपसे सही विकल्प चुनने को भी कह सकता है। ठीक है? हो सकता है उसमें सिर्फ़ एक गाँव हो या उससे ज़्यादा हो। कई राज्यों में हर गाँव की ग्राम सभा की बैठक अलग होती है, क्योंकि राज्य में बहुत सारे गाँव होते हैं और हमारा जो देश है वो तो गाँव का ही देश कहलाता है। कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र 18 वर्ष या उससे ज़्यादा हो, जिसे वोट देने का अधिकार प्राप्त हो और जिसका नाम गाँव की मतदाता सूची में हो, वह ग्राम सभा का सदस्य हो सकता है। इसमें से भी क्वेश्चन हो सकता है, ऑप्शन करके आ जाए कि कौन कौन से ऑप्शन इसमें से सही है है ना? कि ग्राम सभा का सदस्य कौन हो सकता है है ना? तो उसमें से आ सकता है तो उसको देख लीजिएगा। अभी तक तो शायद आया नहीं, आएगा तो आप देख लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो हमेशा रिपीट तो होते हैं, बट इतने रिपीट नहीं होते, टू या थ्री ही रिपीट होंगे, तो ध्यान से इसको पढ़िएगा, ठीक है? और कोई सीरीज़ वगैरह पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप उसको पढ़ेंगे तो आपका माइंड फिर डिस्टर्ब होगा, फिर इधर उधर हो जाएँगे। नोट्स अपने प्रिपेयर करिए, नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है आपके सी टेट के लिए, ठीक है? फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड की बुक्स लाने से कोई मतलब नहीं है, जितना अपने से पढ़ेंगे उतना आपके माइंड में सेटअप होता चला जाएगा। चलिए अब चलते हैं ग्राम पंचायत। ग्राम पंचायत क्या होती है? पूरे गाँव के हित में निष्पक्ष रूप से काम कर सके उसमें ग्राम सभा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ग्राम सभा की बैठक में ग्राम पंचायत अपनी योजनाएँ लोगों के सामने रखती है। ग्राम पंचायत जो अपनी योजनाएँ होती है कि वो गाँव के लिए क्या करेगी उसको सामने रखेंगी। ग्राम सभा पंचायत को मनमाने ढंग से काम करने से रोकती है। कौन रोकती है? ग्राम पंचायत के जो लोग होते हैं, जहाँ पे लोग होते हैं वो अपना जो भी चीज़ें होती हैं गाँव के हित के लिए वो सामने रखते हैं और वो जाकर मनमाने ढंग से काम ना करे मतलब जो भी चीज़ें ज़रूरत है गाँव की उसी को, उस पर ध्यान दें। साथ ही पैसों का दुरुपयोग व कोई गलत काम ना हो इसकी निगरानी भी करती है। इस प्रकार से ग्राम सभा चुने हुए प्रतिनिधियों पर नज़र रखती है। किसका काम है? ग्राम सभा के लोगों का काम है कि अपने चुने प्रतिनिधियों पर नज़र रखे और लोगों के प्रति उन्हें जिम्मेदार एवं जवाबदेह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है ग्राम सभा। ग्राम पंचायत की नियमित रूप से बैठक होती है। इसका मुख्य काम उसके क्षेत्र में आने वाले गाँव में विकास कार्यक्रम लागू करवाना होता है। जो भी गाँव में विकास कार्यक्रम होते हैं, उसको लागू करवाना काम उनका होता है। ग्राम सभा ही ग्राम पंचायत के काम को स्वीकृति देती है। यानी ग्राम सभा किसको देती है? ग्राम पंचायत के काम को स्वीकृति देती है, तभी पंचायत अपना काम कर पाती है। वो बताती है ना कि गाँव में ये ये चीज़ें चाहिए। अब एक ग्राम पंचायत के काम, ग्राम पंचायत के काम क्या क्या हैं देख लेते हैं। सड़कों, नालियों, स्कूलों, भवनों, पानी के स्रोतों और अन्य सार्वजनिक उपयोगों, उपयोग के भवनों का निर्माण और रखरखाव। बहुत सारी चीज़ें चाहिए रहती है गाँव में भी। स्थानीय कर लगाना और इकट्ठा करना, गाँव के लोगों को रोज़गार देने संबंधी सरकारी योजनाएँ लागू करना ताकि गाँव के लोग गाँव में ही रहें, बाहर ना जाएँ। बाहर जाएँगे तो गाँव तो एकदम खाली हो जाएगा। तो कोशिश यही की जा रही है कि अब जो भी रोज़गार हो गाँव में ही प्रोवाइड करवा दिए जाए। ग्राम पंचायत की आमदनी के स्रोत, उसमें क्या है? घरों व बाजारों पर लगाए जाने वाले कर से मिलने वाली राशि है ना, जो हाउस टैक्स लगता है उसके। विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा चलाई गई योजना की राशि जो जनपद एवं जिला पंचायत द्वारा आती है। गाँव के जितने भी जो काम होते हैं उनके लिए पैसा जिला पंचायत के द्वारा आता है और कुछ वहाँ से जो हमको टैक्स मिल जाता है उससे हम लोग अपना काम चला लेते हैं। और उसके बाद है समुदाय के काम के लिए मिलने वाले दान। कई लोग होते हैं ना गाँव में जो डोनेशन भी कर देते हैं, जो अच्छे थोड़े से वेल टू do family होती हैं, जिनका अच्छा बिजनेस हो कुछ भी हो, तो वो भी दान कर देते हैं। और कई लोग होते हैं जो जैसे मंदिर वगैरह कुछ बनवाना हो करना हो तो सब लोग मिल के कुछ ना कुछ को अपना डोनेशन करते हैं। जिस जिसके पास जैसा होता है वो उसी हिसाब से अपना डोनेट कर देता है। तो थोड़ा सा गाँव और उस प्रोग्रेस करता है। कुछ राज्यों में ग्राम सभाएँ काम करवाने के लिए समितियाँ बनाती हैं, उदाहरण के लिए निर्माण समिति, ठीक है।
अब देखिए सपोज़ that है ना, कि एक गाँव में सामुदायिक केंद्र का भवन बनवाना है तो यह काम निर्माण समिति करेगी। समितियों के कुछ सदस्य ग्राम सभा के होते हैं और कुछ पंचायत के, है ना? ये दोनों ही होते हैं, ये दोनों ही बताएँगे कैसे करना। अब ये दोनों मिलकर गाँव के विकास के लिए कार्य करते हैं। गाँव वाले से मिलते हैं, बात करते हैं, जगह ढूंढते हैं और फिर कहाँ सामुदायिक केंद्र बनवाना है, उसमें वो लोग क्या क्या करेंगे, ये सारी चीज़ें करते हैं। पंचायत के तीन स्तर, पंचायत के कितने स्तर हो गए? तीन स्तर, इसको याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन बन सकता है। पंचायती राज व्यवस्था एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोग अपनी सरकार में भाग लेते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायत लोकतांत्रिक सरकार का पहला स्तर है। ग्राम पंचायत लोकतांत्रिक सरकार का पहला स्तर है। कहाँ पे? ग्रामीण क्षेत्रों में, याद रखिएगा। ग्राम पंचायत ग्राम सभा के प्रति जवाबदेह होती है क्योंकि ग्राम सभा के लोग ही उसको चुनते हैं। किसको चुनते हैं? ग्राम पंचायत के लोगों को। ग्राम पंचायत के बाद दूसरा स्तर विकास खंड होता है, जिसे जनपद पंचायत या पंचायत समिति कहते हैं। एक पंचायत समिति में कई ग्राम पंचायतें होती हैं। ग्राम समिति के ऊपर जिला पंचायत या जिला परिषद होती है। ये तीसरा स्तर है। पहला स्तर कौन सा हो गया बच्चों? पहला स्तर आपका हो गया है ग्राम पंचायत, ठीक है। फिर जनपद पंचायत या पंचायत समिति और उसके बाद जिला पंचायत या जिला परिषद, ये तीसरा स्तर होता है। जिला परिषद एक जिले के स्तर पर विकास योजनाएँ बनाती है। पंचायत समिति की मदद से जिला परिषद सभी पंचायत में आवंटित राशि के लिए वितरण की व्यवस्था करती है। तो कुछ धनराशि कहाँ से आ जाती है बच्चों? जिला परिषद से। ये भी, इसका भी कोई एक क्वेश्चन था, उसको देखिएगा, तो शायद पूछा जा सकता है कि ग्राम पंचायत के लिए धन राशि आवंटित कौन करता है या अनुदान कौन करता है, तो आप क्या लिखेंगे? जिला परिषद। ऐसा कुछ क्वेश्चन है एक, थोड़ा सा चेक करिएगा आप लोग भी। संविधान में दिए गए निर्देशों के आधार पर देश के हर राज्य ने पंचायत से जुड़े कानून बनाए हैं, ठीक है। इसीलिए पंचायत संबंधी कानून हर राज्य में कुछ अलग-अलग हो सकते हैं, क्योंकि हर एक गांव का जो कानून है वो थोड़ा अलग होता है, तो उसको भी ऐड कर दिया गया, तो गांव के हिसाब से अलग-अलग कानून हैं। कुछ कानून तो ऐसे हैं जो पूरे देश के लिए, कुछ कानून हैं जो अलग-अलग गांव के लिए हैं। इसके पीछे मुख्य विचार यही है कि गांव की व्यवस्था में लोगों की भागीदारी बढ़े, उन्हें अपनी आवाज़ उठाने का ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिले। तो ये हमारा चैप्टर था फाइव पंचायती राज। अब पंचायती राज से हो रहा है हमारा गाँव का प्रशासन। अब हम चलेंगे गाँव के प्रशासन की तरफ़। हर पुलिस थाने का एक कार्य क्षेत्र होता है जो उसके नियंत्रण में रहता है। लोग उस लोग उस क्षेत्र में हुई चोरी, दुर्घटना, मारपीट, झगड़ा आदि की रपट उसी थाने में लिखवा सकते हैं। ये एक एरिया हो गया, ये दूसरा एरिया हो गया। अगर आपके एरिया में चोरी हो रही, कुछ हो रही है तो आपको क्या करना है, यहीं पे रिपोर्ट लिखवाना है। ये वाले रिपोर्ट आपकी नहीं लिखेंगे, ये कह देंगे हमारा ये ये थाना क्षेत्र इस एरिया में नहीं आता तो आपकी जो रिपोर्ट है आप यहीं पे लिखवाइए, ठीक है। अगर आपकी चोरी मान लीजिए यहाँ हो रही है तो अगर आपका एरिया ये है तो यहीं रिपोर्ट लिखाएँगे, अगर एरिया यहाँ है तो यहीं पे रिपोर्ट लिखाएँगे। आप दूसरी जगह रिपोर्ट लिखाएँगे तो रिपोर्ट लिखेंगे नहीं, हालाँकि ऐसा नहीं होना चाहिए, फिर भी रूल है उसके अकॉर्डिंग ही सब चल रहा है। यह वहाँ के थानेदार की ज़िम्मेदारी होती है, क्योंकि वह लोगों से घटना के बारे में पूछता, वह लोगों से घटना के बारे में पूछताछ करे, जांच पड़ताल करे और अपने क्षेत्र के अंदर आ रहे अंदर के मामलों की कार्रवाई करे। अब है राजस्व विभाग का काम। राजस्व विभाग मतलब जहाँ से कर आता है, जहाँ से पैसा आता है, वो राजस्व विभाग कहलाता है। इसके क्या क्या कार्य हैं, कार्य देखते रहिएगा बच्चों, ठीक है। बच्चों, भाई बहन जो भी हो। ज़मीन को नापना, सबसे पहला क्या काम है, गाँव में ज़मीन को नापना और उसका रिकॉर्ड रखना। पटवारी का मुख्य काम होता है। पटवारी जो गाँव में क्या करते हैं, ज़मीन को नापते हैं और उसका रिकॉर्ड रखते हैं, उन्हें पटवारी कहते हैं। अलग अलग राज्यों में इसको अलग अलग नाम से जाना जाता है, इसको भी देख लीजिएगा। कहीं पे पटवारी, कहीं लेखपाल, कहीं कर्मचारी, कहीं ग्राम अधिकारी, तो कहीं कानूनों को। ये देखिएगा। ये पूछा जाता है कि गाँव में ज़मीन को नापना और उसका रिकॉर्ड रखने का काम किसका होता है। अगर पटवारी की जगह लेखपाल आएगा बच्चों तो आप लेखपाल सही करिएगा, और अगर पटवारी आएगा तो पटवारी, और कहीं पे ग्रामीण अधिकारी आएगा तो आप उसको भी सही करिएगा। अभी तक तो पटवारी और लेखपाल दो नाम ज़्यादा आ रहे हैं। आमतौर पर पटवारी के पास खेत नापने के अलग अलग तरीके होते हैं। कई जगहों पर एक लंबी जंजीर का इस्तेमाल करते हैं जिसे जरीब कहते हैं, ठीक है। खेत नापने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है उसे जरीब कहते हैं। पटवारी किसानों से भूमि कर भी इकट्ठा करते हैं और सरकार को अपने क्षेत्र में उगने वाली फसलों के बारे में जानकारी भी देते हैं। यह काम वे अपने रिकॉर्डों के आधार पर करते हैं। किसान कई बार फसल बदल देते हैं, कुछ और उगाने लगते हैं या कोई कहीं कुआँ खोद लेता है। ओके, किसान को जैसी फैसिलिटीज़ को समझ में आएगी वो अपनी बातचीत करके यही काम करता है। ये है राजस्व विभाग का काम। अब और भी काम है, देखिए।
इन सब का हिसाब रखना सरकार के राजस्व विभाग का काम होता है। इस विभाग के वरिष्ठ लोग इस काम का निरीक्षण करते हैं। भारत में सभी राज्य जिलों में बटे हुए हैं, ये आप सबको पता है, है ना। ज़मीन से जुड़े मामलों की व्यवस्था के लिए इन जिलों को और भी छोटे खंडों में बांट दिया गया है। यानी कि जिला भी बहुत बड़ा होता है तो अकेला तो नहीं संभाल सकता है, तो इसको भी क्या किया गया, छोटे छोटे चीज़ों में, जो छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। जिले के उपखंडों, ठीक है, अभी उपखंड ये जिला हो गया, इसको भी पार्ट में बांट दिया तो इसके ये उपखंड हो गए, तो उपखंडों को क्या नाम दिया जा रहा है, तहसील, तालुका, हम्म, ये नाम दिया जाता है। सबसे ऊपर जिलाधिकारी होता है, ये यहाँ पे हो गया, सबसे ऊपर कौन हो गया, जिलाधिकारी हो गया। फिर उसके नीचे कौन आ गया है, तहसीलदार आ गए हैं, ठीक है। तो सबसे ऊपर कौन हुआ, जिला अधिकारी, उसके नीचे तहसीलदार होते हैं। उन्हें विभिन्न मामलों को निपटाना होता है। वह पटवारी के काम का निरीक्षण करता है। पटवारी कहाँ रहते हैं, गांव में रहते हैं, तो उनके काम का निरीक्षण कौन करेंगे, तहसीलदार जाके करेंगे। और ये सुनिश्चित करते हैं कि रिकॉर्ड सही ढंग से रखे जाएं। राजस्व विभिन्न तरह के कर इकट्ठा होते होते रहते हैं, मतलब विभिन्न तरह के कर इकट्ठा करते हैं। वे यह सब भी देखते हैं कि किसानों को अपने रिकॉर्ड की नकल आसानी से मिल जाए, है ना। खेत वेत जिसका हो, कहीं किसी से लड़ाई झगड़ा हो ना हो, तो उनका जो खेत है, भूमि है, उसका जो भी ब्लू प्रिंट है वो उनको अच्छे से मिल जाए। वे विद्यार्थियों को ज़रूरत पड़ने पर जाति प्रमाण पत्र भी जारी करते हैं, जहाँ गाँव में ईज़िली मिल जाता है। गाँव में वास्तव में बहुत चीज़ें हैं जो बहुत ईजी हो जाती हैं, शहरों में इतना नहीं है। तहसीलदार के दफ्तर में ज़मीन से जुड़े विवादों के मामले सुने जाते हैं, ठीक है। अगर किसी का ज़मीन जायदाद का है, ज़मीन का लफड़ा गांव का, तो वो तहसीलदार में जाके, तहसीलदार के दफ्तर में जाके निपटारा हो सकता है, उसको वहाँ पे अपनी प्रॉब्लम बताएंगे तो सॉल्व हो सकती है। अब एक नया कानून, हिंदू अधिनियम धारा 2005, इसको भी आप देखिएगा, इससे भी क्वेश्चन बनता है, ठीक है। हिंदू अधिनियम धारा 2005, इसमें क्या है बच्चों, अभी तक कई राज्यों में हिंदू औरतों को परिवार की ज़मीन में हिस्सा नहीं मिलता था। पिता की मृत्यु के बाद ज़मीन बेटों में बांट दी जाती थी। हाल ही में ये कानून बदल गए हैं। नए कानून के मुताबिक हिंदू परिवार में बेटों, बेटियों और उनकी माँ को ज़मीन में बराबर हिस्सा मिलना चाहिए, है ना। 2005 में ये अधिनियम बना, इसका ध्यान रखिएगा और इसके मुताबिक ये चीज़ें हैं। तो ये क्वेश्चन इस तरह से पूछ के और इसमें आपको ऑप्शन दे सकते हैं, ठीक। क्वेश्चन जरूरी नहीं ऐसे ही बने, घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछेंगे, आपको अपना देखना है, अपने समझ देखनी है कि कौन सा क्वेश्चन है, ये कौन सा आ रहा है, ये चीज़ आपको देखना है। अब है हमारा 7 चैप्टर नगर प्रशासन।
ठीक है? नगरों में एक बहुत बड़ी संस्था होती है जिसको हम नगर निगम कहते हैं। नगर निगम कहते हैं। जहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा होती है, उस वहाँ पे नगर निगम होते हैं। आप जैसे इन सड़कों, यह सड़कों पर रोशनी की व्यवस्था, कूड़ा इकट्ठा करने मतलब इकट्ठा करके फेंकने, है ना? पानी की सुविधा उपलब्ध कराने और सड़कों व बाजारों की सफ़ाई का काम करती है। नगर निगम का काम ये सुनिश्चित करना भी है कि शहरों में बीमारियाँ ना फैलें। यह स्कूल स्थापित करता है और उन्हें चलाता भी है, जो गवर्नमेंट स्कूल होते हैं। शहर में दवा खाने और अस्पताल चलाता है। ये बाग बगीचों का रखरखाव भी करता है। कौन करता है? नगर निगम। ये नगर निगम के काम हैं सारे। तो नगर निगम के ये काम है, आप इसको देखेंगे, इसमें से भी कुछ ना कुछ क्वेश्चन तो बन ही सकता है। और छोटे शहरों में इसी संस्था को नगर पालिका कहते हैं। छोटे शहर में इसी संस्था को नगर पालिका कहते हैं। Just like I am living in Mirzapur, Uttar Pradesh, but I am belong to Rajasthan, Jaipur. और वहाँ पे तो जयपुर में बड़ी सिटी है तो वहाँ पे नगर निगम है और मैं अभी मिर्ज़ापुर में रह रही हूँ तो यहाँ पे क्या है बच्चों, नगर पालिका तो मिर्ज़ापुर जो है छोटा शहर है है ना। अब है निगम पार्षद और प्रशासनिक कर्मचारी, क्योंकि काम इन्हीं का है, क्योंकि इतना बड़ा शहर है तो हर जगह तो हर व्यक्ति नहीं जाएगा ना, हर एरिया में तो जाएगा नहीं। जैसे कि हमारे गाँव में वार्ड पंच होते हैं तो वैसे ही शहरों में क्या होते हैं, निगम पार्षद होते हैं। शहर को अलग अलग वार्डों में बांटा जाता है और हर वार्ड में से एक पार्षद का चुनाव होता है। नगर निगम के कुछ निर्णय ऐसे होते हैं जो सारे शहर को प्रभावित करते हैं। ऐसे जटिल निर्णय पार्षदों के समूह के द्वारा लेते हैं, क्योंकि एक अकेला पार्षद नहीं लेता, क्योंकि इफ़ेक्ट किस पे पड़ रहा है, पूरे शहर पे पड़ रहा है। कुछ पार्षद मिलकर समितियाँ बनाते हैं जो विभिन्न मुद्दों पर विचार विमर्श करके निर्णय लेते हैं। अगर पूरे शहर को इफ़ेक्ट पड़ रहा है तो एक अकेला पार्षद वहाँ के नियम, वहाँ की चीज़ों को नहीं बना सकता, वहाँ का जो डिसीज़न है वो नहीं ले सकता, इसलिए पार्षद के समूह द्वारा डिसीज़न लिए जाते हैं। पार्षदों की समितियाँ ही पानी, कचरा जमा करने, यानी जमा करके उसको फेंकना कहाँ पे करना है, सड़कों पर रोशनी आदि की व्यवस्था करती हैं। जब एक वार्ड के अंदर की समस्या होती है, ठीक है, अभी एक वार्ड की बात हो रही है, जब एक वार्ड के अंदर की समस्या होती है तो वार्ड के लोग पार्षद से संपर्क कर सकते हैं, जहां पार्षदों की समितियां एवं पार्षद विभिन्न मुद्दों पर निर्णय लेने का काम करते हैं। वहीं उन्हें कानून लागू करने का काम आयुक्त यानी कमिश्नर और प्रशासनिक प्रशासनिक कर्मचारी करते हैं। बाय the way अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है, आप गए वार्ड के पास में, वार्ड किसके पास में जाएँगे, इधर जाएँगे, ठीक है, और फिर जो भी चीज़ें होगी डिस्कशन होगा और आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारी की सरकार द्वारा नियुक्ति की जाती है, जबकि पार्षद निर्वाचित होते हैं। देखिए पार्षद क्या होते हैं बच्चों, निर्वाचित होते हैं, जिन्हें हम लोग चुनते हैं, इनका चुनाव होता है, और आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारी सरकार के द्वारा नियुक्ति होती है। ये चीज़ें आप याद रखेंगे, ठीक। शहर में काम को अलग अलग विभागों में बांट दिया जाता है, क्योंकि शहर बहुत बड़ा होता है, अकेला व्यक्ति नहीं कर सकता और एक डिपार्टमेंट ये काम नहीं कर सकता, तो अलग अलग डिपार्टमेंट में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है। जैसे जल विभाग होता है, कचरा जमा करने का विभाग होता है, उद्यानों की देखभाल करने का विभाग होता है, सड़क बनाने का विभाग होता है, बिजली का विभाग होता है, है ना, और पेंशन वालों का विभाग होता है, सबके अलग अलग विभाग होते हैं, अलग अलग ऑफिस होते हैं। तो ये था आपका नगर प्रशासन। और अब इसके बाद एक यहाँ पे केस स्टडी है, उस केस स्टडी को भी हम लोग पढ़ लेते हैं, क्योंकि हो सकता है कि इसमें से भी आपके कोई क्वेश्चन आ जाए, है ना। इसको ही पढ़ लेते हैं तो हमारा फिनिश हो जाएगा। इकाई तीन, it means unit three हमारा फिनिश हो जाएगा। अब हम चलेंगे यूनिट फोर पे, जहाँ पे हमारे टू चैप्टर हैं, वो भी कोशिश की जाएगी कि आज फिनिश करके आपको प्रोवाइड करवा दिया जाए। उसके बाद कल से हम पढ़ेंगे ज्योग्राफी, है ना, CLASS सिक्स की ही ज्योग्राफी। और ये चैप्टर आपके कोशिश हो रही है कि वन डेज़ में हो जाए कंप्लीट, और इसको अच्छे से देखते रहिएगा। एक बार में चीज़ें नहीं माइंड में होती हैं, बार बार इसको पढ़ते रहिएगा। अभी तो दिसंबर में आपका एग्ज़ाम है, तब तक आप लोग बहुत अच्छी तैयारी करेंगे। So best of luck all of you. Let start case study, है ना, सूरत की केस स्टडी है। 1994 में सूरत में भयंकर प्लेग फैला था। सूरत भारत के सबसे गंदे शहरों में से एक था। लोग घरों का और होटलों का कूड़ा कचरा भी पास के नाली में या सड़क पर फेंक देते थे। इससे सफाई कर्मचारियों को कूड़ा उठाने और उसे ठिकाना लगाने में काफ़ी मुश्किल होती थी। ऊपर से नगर निगम अपना काम नियमित रूप से नहीं कर रही थी। बड़ा शहर था, इसलिए वहाँ पे क्या था बच्चों, नगर निगम, जिससे स्थिति और भी बदतर हो गई थी। प्लेग हवा के जरिए फैलता है। किसके जरिए फैलता है? प्लेग हवा के जरिए फैलता है, इसको भी ध्यान रखिएगा। जिन लोगों को प्लेग हो जाए उन्हें दूसरों से अलग रखना पड़ता है। सूरत में उस साल बहुत से लोगों ने अपनी जान गंवाई। करीब तीन लाख से भी अधिक लोगों को शहर छोड़ना पड़ा। प्लेग के डर ने यह अनिवार्य कर दिया कि नगर निगम मुस्तैदी से काम करे।
मतलब अपना काम करे। सारे शहर को अच्छी, सारे शहर की अच्छी तरह से सफ़ाई हुई। आज की तारीख में चंडीगढ़ के बाद साफ़ शहरों में दूसरा स्थान सूरत का है, ठीक है, और एक इंदौर का भी है, वो भी याद रखिएगा। और आप भी कोशिश करिए जिस शहर में आप रहते हैं वहाँ की साफ़ सफ़ाई पे ध्यान दें। हालाँकि हमारी जो गवर्नमेंट है वो पूरी पूरी कोशिश करती है कि शहर साफ़ रहें और कुछ ड्यूटी हमारी एज ए सिटीज़न भी बनती है कि हम भी अपने शहर को साफ़ रखें। लेकिन देखते हैं कई लोग खाते हैं गुटखा वगैरह और ऐसे ही थूक देते हैं, चलते चलते ही थूक देते हैं, बताइए। चलिए, and thank you for watching. At least you have to subscribe and like, okay. और ये भी लिखिए कि from where you are this watching my video. फिर मिलेंगे नेक्स्ट यूनिट में और उसके बाद geography. Bye bye, take care and the best of luck all of you.